नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज हमारे पास तीन स्पीकर ब्लूटूथ बॉक्स हैं। तो दोस्तों इनको हम टेस्ट करेंगे और टेस्ट करने के साथ साथ हम ये भी देखेंगे कौन सा अच्छा लगा, किसका साउंड कैसा है और कौन सा आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल ही इसमें दिखाऊंगा और हम इसको साउंड भी टेस्ट करेंगे और उससे आपको पता लगेगा कि किसका साउंड कैसा है और कौन सा आप परचेस कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर मेरे को इनके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलते हैं तो मैं अमेज़ोन के लिंक इसके अंदर डाल दूंगा, आपको वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले हम यूज करते हैं ये वाला। तो इसको कर देता हूँ मैं साइड, हम एक एक करके निकालेंगे। तो सबसे पहले हम ये निकालते हैं। अब देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से है और इसके साथ जो है हमें देखिए एक मिलती है ऑक्स केबल, ये हमारा एक ऑक्स केबल है। और एक मिलती है हमें इसे चार्जिंग के लिए डाटा केबल। इसको साइड कर देते हैं और फिर हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो इसके साथ देखिए हमें तो यहाँ पर हमें कुछ जो हमारे माइक्रो बटन है वो मिल जाते हैं। देखिए म्यूट का है, पुश का है, वॉल्यूम का है और minus volume minus volume plus और नेक्स्ट का भी यही काम करता है। फिर हमारा यहाँ पर चार्जिंग के लिए मिल जाता है, यहाँ पर हमें ऑक्स मिल जाता है और यहाँ पर हमें मेमोरी कार्ड मिल जाता है, यहाँ पर हमारा माइक है और यहाँ पर हमारा यू एस बी है। और ये हमें नीचे मिलता है इसके अंदर ऑन ऑफ का बटन। तो इसको पहले ऑन करते हैं।
The Bluetooth device is ready to pair.
तो इस तरीके से तो ये ब्लूटूथ पे आ गया, लेकिन हम इसके अंदर ये मेमोरी कार्ड लगा के देखेंगे और इसका साउंड जो है वो कैसा है वो देखेंगे।
Bluetooth mode.
तो यहाँ पर मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। तो ये इसका साउंड है, देखिए फुल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसका साउंड को फुल कर देता हूँ। तो इसका साउंड हम देख लेते हैं। तो ये डाउन हो गया, ये फुल हो गया। तो ये इसका साउंड है देखिए। तो इसका जो दोस्तों साउंड है, तो दोस्तों इसका जो साउंड है वो एकदम मतलब कि मीडियम साउंड है, ना ही तेज है ना ही स्लो है और क्लियर साउंड है एकदम, कोई भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है।
F M mode.
तो bluetooth speaker तो ये भी हमारा अच्छा है। और दोस्तों इसका जो प्राइस है इस समय अगर आप कैसे अपने यहाँ पर किसी शॉप पे लेने जाते हो तो आपको ये कम से कम दो सौ से ढाई सौ के बीच मिल सकता है ये वाला बॉक्स जो है। ये मैं आपको जो ऑफलाइन प्राइस बता रहा हूँ, ऑनलाइन का प्राइस इसका मेरे को पता नहीं है कि कितना हो सकता है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला बॉक्स है हमारा ubon का, ubon का S P one eight zero. तो इसको निकाल लेते हैं।
तो इसके साथ हमें मिलती है यहाँ पर देखिए डाटा केबल। तो इसको कर देता हूँ मैं साइड। तो ये डाटा केबल मिली हमें इसके साथ। और बॉक्स के अंदर हमें यहाँ पर एक जो हमारा रैपर है वो भी मिल जाता है कुछ इस तरीके से। ये देखिए, ये हमारी इसके अंदर बुक मिली है पूरी, इसके अंदर जो इसके अंदर डिटेल है इसकी। और फिर इसको देखिए निकाल के देखते हैं बाहर, तो हमारा कुछ इस तरीके से ये दिखाई देता है। ये देखिए, तो इसके अंदर हमें माइक मिल जाता है, मेमोरी कार्ड और चार्जिंग। इसके अंदर सिर्फ ये तीन ही ऑप्शन दिए जाते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से है बॉक्स। तो इसको करते हैं हम ऑन, और इसके अंदर देखिए हमें चार micro switch, next, pre, power का और पुश का। तो इसको मैं ऑन करता हूँ,
लाइफ में लाए म्यूजिक, म्यूजिक में लाए life. Ubon, born to be free.
तो ये हमारा On हो गया यहाँ पर। अब इसके अंदर लगेगी हमारी मेमोरी कार्ड, तो मैं मेमोरी कार्ड को निकाल लेता हूँ और मेमोरी कार्ड हम इसमें चला के देखते हैं अब। तो हमारा कुछ मेमोरी कार्ड इसके अंदर इस तरीके से लगेगा। तो ये हमारा मेमोरी कार्ड आ गया और मैं इसको करता हूँ नेक्स्ट। तो ये इसका साउंड है, देखिए। तो आपने देखा ये इसका साउंड है और बहुत ही प्यारा सा सेट लगता है ये देखने में। ये देखिए, तो इसको दोस्तों अब यहाँ करते हैं साइड। तो मेमोरी कार्ड इसके अंदर इसी तरीके से बाहर आ जाती है। इसको करते हैं ऑफ, इसको कर देते हैं साइड। अब हम यहाँ पर निकालते हैं हमारा जो पोर्टेबल स्पीकर है। सबसे ज़्यादा आपने यही देखा होगा मार्केट में बिकता हुआ। तो इसको बाहर निकालते हैं, इसके साथ हमें क्या क्या मिलता है वो देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये बॉक्स हमारा कुछ, तो ये दोस्तों अब ये हमें इसके साथ ये डाटा केबल मिली है। तो दोस्तों इसके अंदर जो है आपको बहुत सारे कलर मिल जाते हैं। आ, कलर जो है इसके अंदर आपको इसके अंदर blue colour, red colour, black colour, ये सारे कलर मिल जाते हैं। तो ये देखिए, तो ये ubon का मैंने प्राइस नहीं बताया। ये आपको अगर ऑफलाइन किसी शॉप पे लेते हो तो आपको कम से कम ये मिलेगा चार सौ से साढ़े चार सौ के बीच में, इसका प्राइस ये होगा। अब आ जाते हैं, देखिए ये पोर्टेबल स्पीकर है हमारा। तो इसके अंदर हमें पांच बटन मिलते हैं, पुश मिलता है, माइनस, प्लस, ये वॉल्यूम भी है और हमारे नेक्स्ट भी है, फिर हमारा मूड, फिर पावर। तो हम इसे इसका भी साउंड सुनते हैं।
तो मैं फाइनली आपको डिसीजन दिखाऊंगा।
Play by U S B drive.
तो ये यू एस बी चल गई हमारी और ये इसके अंदर साउंड है, देखिए।
Power off.
तो दोस्तों आपने साउंड सबका सुना। तो दोस्तों मेरा डिसीजन ये है कि अगर आप एक क्लियर साउंड चाहते हैं, बढ़िया स्पीकर चाहते हैं, तो आप ubon का ले सकते हैं। ubon का आप ज़रूरी नहीं यही वाला मॉडल लें, आप कोई सा भी मॉडल ले सकते हैं, क्योंकि इनके जो साउंड है वो एकदम क्लियर मिलते हैं, बढ़िया साउंड मिलते हैं। क्योंकि अभी तक मैंने जितने भी ubon के बॉक्स जो मैं लाया हूँ उनके मुझे सारे ही क्लियर साउंड मिले हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिली। थोड़ा सा प्राइस इनका ज़्यादा होता है लेकिन साउंड आपको अच्छा मिल जाता है। वहीं पर अगर आप इन दोनों में से कोई लेना चाहते हो तो यहाँ पर आप जी टी एक सौ तेरह लें, क्योंकि यहाँ पर जो है इसका जो एक तो इसके अंदर दो स्पीकर मिल जाते हैं आपको, और दूसरा ये है कि इसका साउंड अच्छा मिल जाता है। और अगर आप साइज़ के हिसाब से लेना चाहते हैं तो साइज़ के हिसाब से आप इसे ले सकते हैं। इसमें साउंड लेकिन कम है थोड़ा, लेकिन हाँ साउंड के हिसाब से आप इसे ले सकते हैं। साइज़ और इसका जो साउंड है वो थोड़ा स्लो है, लेकिन साइज़ के हिसाब से सही है। प्राइस भी थोड़ा इसका कम है। तो इसका प्राइस जो है मार्केट में आपको जो ऑफलाइन है वो कम से कम तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में मिल जाता है। इसका प्राइस जो है आपको चार सौ से साढ़े चार सौ के बीच मिल जाता है। इसका प्राइस जो है आपको दो सौ से ढाई सौ के बीच मिल जाता है। तो इस तरीके से इनके प्राइस है कुछ। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।